Hello friends, myself Ayurveda student और आचार्य चरक का स्मरण करते हुए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम लोग sutra sthan के 25th chapter यानी कि YAJJAH puryshiya adhyay का सेकेंड वीडियो का बात कर रहे हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि इसका फर्स्ट वीडियो आप लोग ज़रूर देखें। आज के वीडियो में हम लोग मेनली जो ये अग्रय द्रव्य, Agreya Ausadh या फिर जो pradhan ausadh जो कहें उनकी बात करेंगे। इनकी संख्या टोटल 152 है और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अग्रय द्रव्य आपको पीजी पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर यूजी में मेनली वाइवा के क्वेश्चन या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इससे आते हैं। इसके साथ साथ यदि आप इसे कवर कर रहे हैं तो आपका बहुत सारा डीजीबी का पोर्शन भी कवर हो जाएगा। तो फिर शुरू करते हैं। तो अग्रय द्रव्य को जानने से पहले थोड़ा सा पथ्य एंड अपथ्य के बारे में जान लेते हैं। तो पथ्य का डेफिनेशन यहाँ दिया है कि पथ्यम पथो अनपेतम यद्य च उक्तम मनसः प्रियम, यानी कि पथ्य कौन है, जो पथ होते हैं ना उसमें अनपेत कारण, साथ साथ मन को प्रिय लगने वाला। तो अब पथ यहाँ पे क्या लिया गया है, पथ का मतलब जो भी बॉडीली चैनल्स होते हैं, जो आप स्रोतस जानते हैं, उन स्रोतस को किसी भी तरीक़ा से ऑब्स्ट्रक्ट ना करें। तो कौन ऐसा काम ना करेगा, तो जो भी आहार वगैरह जो भी द्रव्य लेते हैं, साथ साथ जो भी बॉडी की चेष्टाएं, मूवमेंट वगैरह कुछ भी शारीरिक चेष्टाएं, तो ये सभी क्या करे, स्रोतस को किसी भी तरह से ऑब्स्ट्रक्ट ना करे, किसी भी तरह का हानि ना पहुंचाए स्रोतस में। साथ साथ वो क्या है कि मन को प्रिय लगे, तो उनको क्या कहेंगे, पथ्य कहेंगे। इसके बाद जो है अपथ्य को जानते हैं। तो अपथ्य के बारे में क्या करा है, यच्च च अप्रियम अपथ्यम, यानी कि जो मन को अप्रिय लग रहा था पथ्य था, अब अप्रिय हो, प्रिय ना लग रहा हो तो वो अपथ्य हो, साथ साथ जो पथ्य के विपरीत हो। तो ठीक है, अपथ्य के बारे में दो बात हो गया, पथ्य के विपरीत एंड मन के लिए अप्रिय। लेकिन यहीं पे एक बात जान ले कि पथ्य एंड अपथ्य ये दोनों हमेशा फिक्स नहीं रहते कि ये वस्तु हमेशा पथ्य होगी ये, या फिर पर्टिकुलर कोई वस्तु हमेशा अपथ्य होगी। उसके बारे में ये बताया है कि जो है मात्रा, काल, क्रिया, भूमि, देह एंड दोष, इन सभी के वजह से पथ्य भी जो है अपथ्य हो जाती है एंड अपथ्य भी पथ्य हो जाती है। एक एग्जांपल से समझते हैं कि कोई आहार की मात्रा होती है कि हाँ इतना मात्रा पूर्वक खाना है कि अर्ध साहित्य खाना है गुरु आहार को, तो उस मात्रा से यदि हम ज़्यादा खा लेंगे तो वो आहार क्या हो गया, भले ही हमारे लिए पथ्य थी, अच्छा आहार था, लेकिन उसको यदि हम मात्रा से ज़्यादा खा लिए तो वो अपथ्य हो गई। तो इसके बाद जो अब हम लोग Agreya Ausadh जो आज का मेन टॉपिक है उसको कवर करेंगे। Agreya Ausadh या pradhan ausadh जो भी कहें, तो उसमें मेनली देखेंगे बहुत सारा हितकर द्रव्य है, बहुत सारा अहितकर द्रव्य है। जैसे यहाँ पे हितकर द्रव्य का दिया ना सूरा श्रम हरा नाम, किसी भी तरह का थकावट हो तो उसके लिए बेस्ट सूरा है। ऐसे ही कुछ अहितकर है जैसे कि दही हो गया, वो अभिसंधि कर रहा है, तो उनमें जो बेस्ट है ना हितकर या हितकर में उन सभी के बारे में दिया है। तो टोटल 152 Agreya Ausadh है और अभी जो है एक एक करके उनको देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला दिया है अन्नम वृत्ति करणाम श्रेष्ठ। वृत्ति करने में यानी कि जो शरीर, जो जीवन का यापन करना है, शरीर का धारण करना है, तो उनके लिए सबसे बेस्ट कौन होता है? अन्न होता है, भोजन, ठीक है। ऐसे ही दिया है उदक आश्वासन करना, आश्वासन करना मीन्स सेटिस्फेक्शन, संतुष्टि, तो उसके लिए जल, ऐसे भी पानी पी करके संतुष्टि मिलता है ना ये, इसीलिए उसमें बेस्ट है। सूरा तो हो गया श्रम हरा नाम, जब भी थकावट हो वगैरह, थकावट सब में, तो उसमें सूरा या मद्य जो भी कहे वो उसको हरने का काम करता है। ऐसे ही क्षीरम जीवनीयानाम, क्षीर मीन्स दूध, तो जीवनीय द्रव्य में जो है वो बता रहा है मिल्क जो है बेस्ट है। इसके बाद है मांसम बृंहणीयानाम, जो बृंहण करने वाला है, बॉडी को नरिश करने वालों में जो बेस्ट कौन है, मांस है। ऐसे ही है रस तर्पणीयानाम, यानी तर्पण करने वाले बॉडी को जो है उसमें जो है रस, मेनली यहाँ पे किसको लेंगे, मांस रस को। ये क्या कर रहा है, तृप्तिदायक होता है। सेम है लवण अन्न द्रव्य रुचि कराना, जो भी अन्न द्रव्य भोज्य पदार्थ है उसमें रुचि करने वाला, उसको टेस्ट लाने हुए लवण बेस्ट है। वैसे भी सॉल्ट के बिना टेस्ट नहीं आता है खाना में। ऐसे ही अम्लम हृदय नाम, हृदय को प्रिय लगने वालों में कौन है, अम्ल खट्टा पदार्थ। इसके बाद है कुक्कुट बल्यानाम। कुक्कुट हो गया आपका वो चिकन जो आप खाते हैं, मुर्गा का मांस, तो बल वर्धन करने में, बॉडी में स्ट्रेंथ लाने में कुक्कुट का मांस बेस्ट है। देन है नक्र रेतो वृष्यानाम। नक्र यहाँ हुआ घड़ियाल, तो जिसको आप क्या कहते हैं, क्रोकोडाइल, तो उसका जो रेतस है, उसका जो शुक्र है वो वृक्ष है, बेस्ट है, ठीक है। देन आपको इन तीनों में कवर कीजिए, वात पित्त एंड कफ। तो बेस्ट वात शामक, पित्त शामक एंड कफ शामक यहाँ बता रहा है। वात को समन करने में बेस्ट कौन है यहाँ, बस्ती वात हरा नाम, यानी वात समन के लिए सबसे बेस्ट बस्ती है। देन पित्त के लिए आप जानते हैं विरेचनम पित्त हरा नाम, एंड कफ के लिए वमनम श्लेष्म हरा नाम, ठीक है। तो वात पित्त कफ हो गया, तब इनका कॉम्बिनेशन में देखते हैं वात एंड पित्त इन दोनों को समन करने के लिए कौन है। तो सर्पी के बारे में क्या बताया, घी जो होता है वो वात पित्त प्रशमना नाम, ओके। देन पित्त एंड कफ इन दोनों के लिए दिया है मधु, मधु श्लेष्म पित्त प्रशमना नाम, यानी कि कफ एंड पित्त इन दोनों को। अब बचा कौन, वात एंड कफ, तो इनके बारे में बताया तैल, ठीक है, तैल वात श्लेष्म प्रशमना नाम।
इसके बाद है स्वेदन, तो स्वेदो मार्दव करानाम, शरीर में जो मृदुता लाता, सॉफ्टनेस लाता, वो स्वेदन के वजह से। व्यायाम क्या कर रहा है, स्थैर्य करानाम, व्यायाम के वजह से स्थिरता आती है, दृढ़ता आती है बॉडी में। क्षार, क्षार क्या करता है, पुंसत्व पद्धति नाम, मीन्स पुंसत्व को खत्म करता है या इम्पोर्टेंसी लाता है, ऐसा समझिए। तिंदुक अन्न द्रव्य रुचि करनाम, अन्न द्रव्य में जो रुचि लाता है वो है तिंदुक। इसके बाद है आमम कपित्थ कंठ्या अकंठ्या नाम, ओके, तो जो कपित्थ होता है, कच्चा कैत होता है, वो कंठ के लिए अहितकर है, अकंठ्या नाम। Then आविक, आविक हो गया सिप, तो इसका जो है मिल्क एंड घी दोनों ही वर्स्ट ही माना जाता है। तो अविक सर्पी, तो अविक का जो घी है उसके बारे में बताया, अहृदय नाम, हृदय के लिए हितकर नहीं है। ऐसे ही इसी अविक का जब क्षीर देखा जाए तो उसके बारे में बताया है कि श्लेष्म पित्त जना नाम, यानी कि पित्त एंड कफ इन दोनों को एग्रेवेट करने वाला होता है। तो अविक का क्षीर एंड घी दोनों ही वर्स्ट है एक तरह से। Then आजा क्षीर, जो बकरी का दूध है वो अच्छा होता है, वो क्या कर रहा है, शोषघ्न, यानी कि सो शोष जो हो गया शोथ उसको दूर करेगा, साथ साथ स्तन्य साथ में है, रक्त संग्राहिक है, जो ब्लड लॉस हो रहा है उसको रोकेगा, साथ साथ रक्त पित्त प्रशमन नाम, रक्त पित्त को भी प्रशमन करने वाला है। इसके बाद है महिष क्षीरम स्वप्न जनानाम, यानी कि महिष जो हो गया भैंस, भैंस का जो दूध है वो स्वप्न जनन है, निद्रा जनन है, निद्रा लाता है, तो निद्रा के पेशेंट को ये देते हैं मेनली। Then मंदकम दध्य अभिसंधि करानाम, जो दध्य दही जो है, जो मंदक है, यानी कि पूर्ण रूप से जो दही जमा नहीं है वो अभिसंधि करता है, स्रोतस को अवरोध करता है। Then है गवेधुक अन्नम करसन्यानाम, गवेधु हो गया आपका मेनली ये मेज मकई जो होता है ना, तो उसका जो अन्न है उसका जो भात वगैरह बना खाएंगे या जो भी, तो वो क्रिस्ता लाता है शरीर में। एंड उद्दालक अन्न, उद्दालक हो गया आपका कोदो, तो ये अन्न जो है बॉडी में रुक्षता लाता है। इसके बाद है इक्षु मूत्र जनना नाम, यानी इक्षु शुगर केन जो हुआ वो मूत्रवर्धक हो गया। Then यवा, यव जौ जो हो गया वो पुरीष जन नाम, स्टूल बढ़ाने वाला हो गया। जाम्बवम वात जननाम, यानी जामुन जो होता है वो वातवर्धक है। Then शशकुल्य, शशकुल्य वो जो शशकुली पूरी जो होता है, पूरी बना खाते हैं वो श्लेष्म पित्त जन नाम, यानी कि पित्त एंड कफ इन दोनों को बढ़ाने वाला होता है। इसके बाद दो दाल का बात किया है, एक कुल्थी का दाल, दूसरा मांस यानी उड़द का दाल। जो कुल्थी का दाल है वो अम्ल पित्त जना नाम, अम्ल पित्त बढ़ाने वाला है, साथ साथ मांस यानी उड़द का दाल श्लेष्म पित्त बढ़ाने वाला, तो इसलिए इन दोनों को मेनली नहीं लिया जाता है, गुरु आहार में भी लेते हैं।
देन वमन विरेचन इन सब की बात करें और बस्ती का, तो जो बस्ती आस्थापन एंड अनुवासन दो तरह का बस्ती हो गया, साथ साथ वमन, तो इन तीनों के लिए मदन फल बेस्ट है, मदन फल लेते हैं। अब विरेचन में भी ये तीन तरह का, सुख विरेचन, मृदु विरेचन एंड तीक्ष्ण विरेचन। तो जो सुख विरेचन है उसमें बेस्ट हो गया त्रिवृत, इसलिए कहा त्रिवृत सुख विरेचना नाम। मृदु विरेचन में चतुरंगुल या इसको आरगवद कहें जो भी है, तो ये हो गया मृदु विरेचना नाम। एंड सुनुक पया, सुनुक क्षीर जो होता है वो तीक्ष्ण विरेचना नाम। देन शिरो विरेचन में कौन हो गया, प्रत्यक पुष्पा, जो अपामार्ग कहते हैं, अपामार्ग तंडुली अध्याय चैप्टर नंबर टू, इसका मेनली इसी के बारे में बात किया गया। अब विरेचन हो गया, वमन हो गया, इसके बाद ये कृमि विष इन सबको नाश करने में, तो कृमिघ्न में विडंग बेस्ट है, विषघ्न में शीर्षो एंड कुष्ठघ्न में खदीर, इन तीनों के बारे में बताया। इस पेज में जितने भी प्लांट है ना, तो वो डीजीबी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मेनली ये सारे के सारे, ठीक है। अभी जो है आमलकी, आमलकी के बारे में बता रहा है वया स्थापना नाम, मीन्स एज को जो है डिले होने से रोकेगा। ऐसे ही हरित की जो है पथ्या नाम, पथ्य बेस्ट है। देन रासना के बारे में बता रहा है वातहरा नाम, जबकि एरंड मूल क्या वृक्ष वातहरा नाम, तो यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो, यहाँ वृक्ष से भी आया है एरंड मूल में, ठीक है। तो मूल में जो है प्लांट के रूट के बात कर रहे हैं तो चार प्लांट का रूट यहाँ दिया है। एक तो एरंड मूल हो गया वृक्ष वातहरा नाम, देन पिपली, पिपली के मूल के बारे में दीपनीय, पाचनीय, अनाह प्रशमना नाम, तीन काम हो गया, दीपनीय, पाचनीय, अनाह। जबकि चित्रक मूल क्या क्या कर रहा है, दीपनीय, पाचनीय, गुद शोथ अर्श शूल हरा नाम। दीपन पाचन के साथ साथ जो है गुद शोथ हो गया, रेक्टल रीजन में शोथ या अर्श हो गया, साथ साथ शूल हो रहा है, पेन हो रहा है, इन सबको नाश करेगा। देन पुष्कर मूल जो है, पुष्कर का जो मूल है वो हिक्का, श्वास, कास, पार्श्व शूल हरा नाम। ये जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हिक्का, श्वास, कास हो गया, साथ साथ जो पार्श्व फ्लैंक रीजन में पेन हो रहा है उनको नाश करेगा। इसके बाद जो है उदिच्य, ठीक है, उदिच्य को सुगंध वाला भी कहते हैं। तो ये क्या है, निर्वापन, दीपनीय, पाचनीय है, साथ साथ जो है छर्दी या अतिसार इनको हरने वाला है। नेक्स्ट जो है कुछ प्लांट्स है जो मेनली इनमें सब में कॉमन आएगा, संग्राही, संग्रहण का काम करता है। जैसे मल जो अतिसार वाला प्रॉब्लम है तो उसमें संग्राही द्रव्य देते हैं, उसमें अभी चार पांच प्लांट आएंगे, जैसे कि मुस्ता, ठीक है, कटवंग, सब में संग्राहिक है, लेकिन साथ साथ कुछ और चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो मुस्ता, इसको नागरमोथा भी कहते हैं, इसके बारे में बताया दीपनीय पाचनीय ना, संग्राहिक के साथ साथ दीपन पाचन। जैसे ही उसके बाद एक कटवंग, ठीक है, इसको सोनापाटा कहते हैं, तो ये भी संग्राहिक है, साथ साथ पाचनीय दीपनीय, तो मुस्ता और कटवंग कॉमन है।
देन अनंता, अनंता के बारे में बताया कि संग्राहिक तो है ही, साथ साथ रक्त एंड पित्त इनको प्रशमन करने वाला। देन अमृता या फिर गुरुचि, ये क्या है, संग्राहिक है एक बात, इसके अलावा वात हर है, दीपनीय है, श्लेष्म शोणित विबंध प्रशमना नाम, यानी कि संग्राही भी है और साथ साथ जो विबंध है उनको भी प्रशमन कर रहा है अमृता। दोनों काम है, दोनों एक तरह से अपोजिट ही है लेकिन दोनों काम कर रहा है। साथ साथ जो वात हर है, दीपनीय है, श्लेष्म शोणित हर एंड ये सारा काम हो गया। देन बिल्व, बिल्व के बारे में बताया ये भी संग्राहिक है, साथ साथ दीपनीय है, वात कप प्रशमना नाम। संग्राहिक के साथ डिफरेंस क्या है इसमें, वात कप का प्रशमन कर रहा है एंड दीपनीय। देन अतिविषा, इसके बारे में बताया है दीपनीय पाचनीय है, संग्राहिक यह भी है, साथ साथ सर्वदोषहरणाम। तो आप देखिएगा कॉमन जो है संग्राहिक दीपनीय पाचनीय सब में आ रहा है, लेकिन कुछ कुछ डिफरेंस है। मुस्ता कटवंग संग्राहिक दीपनीय पाचनीय, ठीक है। अनंता में संग्राहिक के साथ रक्त पित्त प्रशमना नाम, अतिविषा में संग्राहिक दीपनीय के साथ साथ सर्वदोषहरा नाम। तो ये कुछ कुछ डिफरेंस देख लीजिएगा। इसके बाद है उत्पल, कुमुद पद्म, किंजलक। तो ये सब क्या है तीनों चारों, तो ये क्या कर रहा है, संग्राहिक कर एंड रक्त पित्त प्रशमना नाम। तो ये भी संग्राहिक है, साथ साथ रक्त एंड पित्त का जो प्रॉब्लम है, रक्त पित्त वाला प्रॉब्लम, उसको भी प्रशमन कर रहा है। कौन कौन है, उत्पल, कुमुद पद्म एंड किंजलक। देन दुरालभा, ये क्या कर रहा है, पित्त एंड श्लेष्म, इसको प्रशमन नाम, यानी पित्त एंड कफ इनको प्रशमन कर रहा है। देन गंध प्रियंगु, जो प्रियंगु होता है वो सोनित पित्त अतियोग प्रशमन नाम, यानी सोनित पित्त जो रक्त पित्त बहुत ज़्यादा हो गया तो उसको प्रशमन करने के लिए गंध प्रियंगु दे दें। देन कुटज त्वक, यानी त्वक का जो बार्क है वो श्लेष्म पित्त रक्त संग्राहिक उपशोषणा नाम, यानी कि कफ हो गया, पित्त का प्रॉब्लम, रक्त का प्रॉब्लम है, इन सबको साथ साथ संग्राही है इन सब का, एंड संग्राही के साथ साथ जो उपशोषण कर रहा है उसको सुखाने का भी काम कर रहा है। इसके बाद है काश्मरीय फल। काश्मरीय को आप गंभारी भी जानते हैं। तो काश्मरीय का फल क्या है, रक्त संग्राहिक। संग्राहिक का मतलब सिर्फ अतिसार में नहीं लेते हैं, और भी चीज़ में लेते हैं। जैसे यहाँ पे रक्त संग्रह का काम कर रहा है, साथ साथ रक्त पित्त का प्रशमन कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है कृष्णपर्णी। कृष्णपर्णी क्या संग्राहिक है, वातहर है, दीपनीय है एंड वृष्य नाम है। देन विदारी गंधा या इसको सालपर्णी कहें तो ये भी वृक्ष है, यानी दोनों कृष्णपर्णी एंड सालपर्णी दोनों वृक्ष है, जबकि कृष्णपर्णी <clears throat> सिर्फ वातहर है और ये सर्वदोषहरा नाम विदारी गंधा। देन बला, बला है संग्राहिक है, बल्य है एंड वातहरा नाम है, ये सिर्फ वात समन कर रहा है।
इसके बाद है गोक्षुर, वो कह रहा है कि मूत्रकृच्छ अनिल हरा नाम, यानी कि गोक्षुर जो है मूत्रकृच्छ का प्रॉब्लम है या फिर वात का प्रॉब्लम, इन दोनों को नाश करेगा। देन हिंगू का निर्यास, हिंगू का निर्यास क्या क्या कर रहा है, छेदनीय दीपनीय अनुलोमिक वात का प्रशमन नाम, यानी कि छेदन का काम कर रहा है, दीपन का काम कर रहा है, अनुलोमन कर रहा है, साथ साथ वात एंड कफ इन दोनों को प्रशमन कर रहा है। देन अम्लवेतस, भेदनीय दीपनीय अनुलोमिक वात कफहरा नाम, यानी कि ये भी क्या कर रहा है, भेदनीय दीपनीय अनुलोमन का काम कर रहा है वात कफ। तो हिंगू निर्यास और ये दोनों वात कफ समन कर रहा है। डिफरेंस क्या है कि हिंगू निर्यास दीपन एंड अनुलोमन कर रहा है, ये भी अनुलोमन कर रहा है। हिंगू निर्यास में दीपन है और इसमें भी दीपन है, डिफरेंस बस एक भेदन का है, इसमें छेदन और इसमें भेदन। देन यव का शुक, ठीक है, यव शुक यव क्षार जो भी है वो श्रमसन यानी रेचन कर रहा है, पाचन एंड अर्शोग्न, पाचन का भी काम कर रहा है, साथ साथ अर्श को नाश कर रहा है। नेक्स्ट है तक्र अभ्यासो ग्रहणी दोष शोफ अर्शो घृत व्यापत प्रशमना नाम, यानी कि घृत व्यापत, घी के वजह से जो एक्सेसिव घी का यूज होने के वजह से जो प्रॉब्लम हुआ है, ग्रहणी दोष हो गया या फिर सोप हो गया या फिर अर्श हो गया है, तो उनको प्रशमन करने के लिए कह रहा है कि तक्र का अभ्यास करना है डेली, तक्र या बटर मिल्क छाछ जो भी कहें। देन क्रव्याना, क्रव्यान मांस रसाभ्यासो ग्रहणी दोष शोष अर्शोघ्ना, यानी कि ग्रहणी दोष फिर से या फिर शोष या अर्श हो गया है, तो इसके लिए भी जो यहाँ तो तक्र का अभ्यास तो करना है जब घी के वजह से हो रहा है, किसी और काउच से यदि ये सारा प्रॉब्लम हो रहा है या फिर घी के वजह से भी, तो उसमें कह रहा है जो मांसाहारी पशु पक्षी है ना उनके मांस रस का सेवन करना। नेक्स्ट है क्षीर घृत अभ्यास और रसायन, यानी रसायन के रूप में जो दूध एंड घी इनका रेगुलर यूज कर सकते हैं। देन है समघृत शक्तु प्राश अभ्यास वृष्य उदावर्त हराना, यानी कि वृष्य बढ़ाने के लिए यूज करना या फिर उदावर्त का प्रॉब्लम उसको सॉर्ट आउट करना है तो फिर समघृत सत्तु प्रयास, यानी कि घी एंड सत्तू इन दोनों को इक्वल अमाउंट में लेकर के प्रास मेथड यानी लीक करना है तो ये प्रॉब्लम दूर होगा। इसके बाद बता रहा है कि तैल गंडूसो अभ्यासो दंत बल रुचिकरण, यदि गंडूस के रूप में गंडूस में तैल का यूज कर रहे हैं तो वो क्या होगा कि दांत को बल देगा, स्ट्रेंथ देगा, साथ साथ रुचिकर भी होगा, ठीक है। अब इसके बाद जो प्रलेप का बात करा, लेप में आ रहा है जैसे चंदन हो गया, रासना नगुरु हो गया, लामज्जक एंड उसीर हो गया, तो किस किस चीज़ में इस लेप के बारे में आ, किस किस चीज़ में ये लेप लगाना है, तो दुर्गंध हर दाह निर्वापन, यानी कि बॉडी से बैड स्मेल को दूर करना है, साथ साथ दाह जो हो रहा है बर्निंग सेंसेशन उससे मुक्ति चाहिए तो उसमें कह रहा है चंदन का लेप लगाना है। देन शीत अपनयन, ठीक है, यानी कि ठंडा से दूर दूरी चाहिए, बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रहा है तो उसमें रासना एंड अगुरु का लेप लगाना है। Then लामजक एंड उशीर, लामजक हो गया सुगंध वाला एंड उशीर, तो दाह, त्वग दोष एंड स्वेद अपनयन। स्वेद अपनयन बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रहा है उससे बचना है, या फिर बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, या फिर किसी भी तरह का स्किन प्रॉब्लम है तो इन दोनों का लामजक एंड उशीर का लेप लगाना है। इसके बाद जो है कुष्ठ के बारे में बता रहा है। कुष्ठ का रहा वात हर अभ्यंग उपनाह उपयोगी नाम। स्वेदन दो तरह का, स्वेदन और भी टाइप्स का होता है, चार तरह का, इसमें दो बताया, अभ्यंग एंड उपनाह। तो इन दो तरह का स्वेदन जो वातहर स्वेदन उसमें कुष्ठ से कह रहा है बेस्ट है। Then मधुक यानी मुलेठी, इसके बारे में कह रहा है चक्षुष्य वृष्य केश्य कंठ्य वर्ण्य विरजन्य रोपण्य नाम, यानी कि मुलेठी का बहुत सारा काम बता रहा है। नेत्र के लिए बेस्ट है, वृष्य है, बाल के लिए बेस्ट है, बेस्ट है। Then कंठ्य है, वर्ण्य है, यानी कलर प्रोवाइड करता है, साथ साथ विरजन्य यानी मूत्र या पुरीस, इन दोनों में किसी भी तरह का जो विवर्णता आ गया डिस्कलरेशन, उसमें भी बेस्ट है। साथ साथ रोपणीय जो व्रण रोपण किसी तरह का वुंड हो गया उसको भी हील करने का काम ये मधु करता है यानी मुलेठी। Then वायु के बारे में बता रहा है कि प्राण एंड संज्ञा, इन दोनों को प्रदान करने वाला है, प्राण एंड संज्ञा देने वाला होता है। अग्नि के बारे में बता रहा है कि आम स्तंभ शीत शूल वेपन प्रशमना नाम, आम हो गया या फिर स्तंभ हो गया या फिर शीत हो रहा है या फिर शूल हो रहा है, साथ साथ वेपन किसी तरह का ट्रिमर कंपन हो रहा है, तो इन सबको प्रशमन करता है। इसके बाद है जल। जल के बारे में कह रहा है स्तंभन या नाम, स्वेदन बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसके स्तंभन का अपोजिट होता है ना, तो मैंने यहाँ जल जो है ना वो स्तंभन में बेस्ट है। साथ साथ जल का एक और बात बता रहा है कि मृद भृष्ट लोष्ट निर्वापित उदकम तृष्णा छर्दी अतियोग प्रश्न नाम, यानी कि जो तृष्णा एंड छर्दी इन दोनों का अतियोग हो गया, बहुत ज़्यादा प्यास लगा या बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रहा है, तो उसको प्रशमन करने में जो उदकम वैसा जल लेते हैं जो क्या होना चाहिए, मृद भृष्ट लोष्ट निर्वापित, यानी कि जो मिट्टी का ढोला है, मिट्टी का ढेला है, उसको तो पहले आग में पका करके और उस ढेले को उस पानी में डाल करके बुझाते हैं, ठीक है। तो उस वो वाला जो जल होता है, यानी कि आप एक कंटेनर में हम पानी ले रहे हैं और इधर एक मिट्टी का ढेला है, ठीक है, मृद भृष्ट लोष्ट निर्वापित, और उसको आग में पका करके इस पानी में डाल देंगे, ठीक है, तब जो पानी यूज करते हैं वो छर्दी और तृष्णा का अतियोग को प्रशमन करता है। इसके बाद है अति मात्रासन आम प्रदोष हेतु नाम, यानी कि आम दोष को उत्पन्न करने वाला जो हेतु है, मेन कारण है, वो क्या है, अति मात्रासन, बहुत अधिक अमाउंट में भोजन कर रहा है, ठीक है। यथा अग्निभ्य आहारो अग्नि संदूषणम, यानी कि जिस तरह का अग्नि है ना उसके हिसाब से कह रहा है कि आहार को लेना चाहिए, ठीक है। जिसका मंदाग्नि है तो उसके उस हिसाब से लघु आहार। उसके बाद है यथा सात्म्यम चेष्टाभ्याम आहारो सेवन्यानाम, यानी कि सेवन्य कर्म है ना उसमें सात्म्य के अनुसार आहार लेना चाहिए। देन काल भोजन आरोग्य करना, यानी आरोग्य करना तब होगा जब समय के अनुसार भोजन लेंगे तब आरोग्यता होगा। सेम तृप्ति आहार गुणानाम, आहार के गुण में तृप्ति बता रहा है। एंड वेग संधारणम ना आरोग्य कारणम, यदि वेग को रोकेगा तो आदमी को आरोग्य नहीं मिलेगा, यानी कि वो रोगी हो जाएगा। देन मद्यम सौमनस्य जनानाम मद्य आक्षेपो धी धृति स्मृति हरणाम, तो इसमें ये बता रहा है कि मद्य को जो है आक्षेप यानी कि अनियमित रूप से यूज किया जाए तो बुद्धि, धृति और स्मृति इनका नाश होता है। देन गुरु भोजनम, गुरु भोजन जो है वो दुर्विपाक करणम, सही से डाइजेशन नहीं हो पाता है। एंड एकासन भोजनम सुख परिणाम करणम, यदि एक टाइम में भोजन ले तो उसका सुखपूर्वक परिणाम होता है, अच्छे से डाइजेशन होता है। इसके बाद है स्त्री अति प्रसंग शोष कराना, यानी कि जो बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी में इंडल्ज होता है तो उसकी वजह से शोष होता है। देन शुक्र वेग निग्रह शांड्य कराना, यानी कि शुक्र के वेग को यदि रोका जाए तो उसकी वजह से नपुंसकता आती है। देन पराघाता अन्न अश्रद्धा जाना, पराघात हो गया वो जैसे स्लॉटर हाउस होता है ना, तो उन सभी जगह पे जो है अन्न में अश्रद्धा होती, खाने की इच्छा नहीं होती है। देन अनशन आयुषो ह्रास कराना, यदि अनशन करता आदमी खाना त्यागता है तो उसकी वजह से उसके आयु का ह्रास होता है। इसके बाद जो है चार तरह का भोजन का बात किया, प्रमित अशन, अजीर्ण अध्यशन, विषमाशन एंड वृद्धवीर्यशन। तो प्रमित यानी कि कम भोजन कर रहा है तो उसकी वजह से कर्षणीय नाम कृशता आता है, दुर्बलता आता है। देन अजीर्ण अध्यशन की वजह से क्या होता है, ग्रहणी दूषणा नाम, ग्रहणी दूषित होता है। देन विषमशन की वजह से क्या होता है, अग्नि वैषम करना, अग्नि विषम हो जाता है। विरुद्ध वीर्यासन की वजह से क्या होता है, निंदित व्याधि करना, जो निंदित व्याधि होती है ना वो होता है। निंदित रोग जैसे कि कुष्ठ हो गया। इसके बाद है प्रश्म पथ्यानाम, जो प्रशमन वो पथ्य है। देन आयास सर्व अपथ्यानाम, आयास मीन्स एक्सेसिव एक्सरसाइज वगैरह जो भी है, जरूरत से ज़्यादा काम करना वो अपथ्य है। देन मिथ्या योगो व्याधिकरणम, तो मिथ्या योग क्या है, काल बुद्धि इंद्रिय इन सब का जो मिथ्या योग उसकी वजह से व्याधि होता है। देन रजस्वला अभिगमन अलक्ष्मी मुखानाम, यानी कि रजस्वल स्त्री जो है उनके साथ संभोग करना ये क्या है, अलक्ष्मी का कारण है। अलक्ष्मी अर्थात दरिद्रता। इसके बाद है ब्रह्मचर्य आयुष्यानाम, यानी कि आयु बढ़ाने में जो सबसे श्रेष्ठ बता रहा है ब्रह्मचर्य है, जबकि परदार अभिगमनम अनायुष्यनम, यानी कि पराई स्त्री के तरफ अभिगमन करना, उसके साथ संभोग वगैरह करना, वो आयु घटाने वाला अनायुष्यनम। वृष्य के बारे में बता रहा है कि संकल्प यानी दृढ़ इच्छा शक्ति जो है ये वृष्य बढ़ाने वाला है। साथ साथ जो दौर मनुष्य अवृष्यनम, दुर्बल मन, जैसे कि आदमी शोक युक्त है, चिंता युक्त है, तो वो अनायु अवृष्य। इसके बाद है अयथा बल आरंभ प्राण उपरोधी नाम। अयथा बल यानी कि बल से ज़्यादा, अपने स्ट्रेंथ से ज़्यादा अधिक कार्य करने से क्या होता है कि प्राण उपरोध होता है, यानी जीवन शक्ति कम होता है। Then विषादो रोग वर्धना, विषाद मीन्स दुख, दुख के वजह से क्या होता है, रोग वर्धन होता है, रोग बढ़ता है। Then स्नानम श्रम हरानाम, स्नान करने से, नहाने से क्या होता है, थकावट दूर होती है, हर्ष से प्रीणन होता है। इसके बाद है शोकः शोषणाम, शोक करने के वजह से, बहुत ज़्यादा शोरों वगैरह के वजह से, दुखी रहने की वजह से क्या होता है, शोष होता है, शरीर सूख जाता है। Then क्या है, निवृत्ति ही पुष्टिकरणम, लेकिन निवृत्ति हो गया, मन को शांति मिलता है तो शरीर का पुष्टि होता है, अच्छे से मेटाबॉलिज्म होता है। Then पुष्टि से क्या होता है, तो पुष्टि स्वप्न करणम, पुष्टि की वजह से नींद अच्छी आती है। एंड जब नींद बहुत ज़्यादा लेगा तो फिर तंद्रा हो जाएगा। Then अति स्वप्न तंद्रा करना, बहुत ज़्यादा सोने से फिर तंद्रा ड्रोजिनेस होगा। Then सर्वरसाभ्यासो बल का नाम कर रहा है सभी तरह का रस, जो ऑल सिक्स टाइप ऑफ रस है उनसे क्या होता है, बल होता है, बल वृद्धि करता है। जबकि एक रस अभ्यासों से दौर्बल्य का नाम, सिर्फ कोई एक रस ले रहे हैं तो उससे दुर्बलता आती है। Then गर्भ शल्य आहार्यानाम, जो एक शल्य जो बाहर निकल जाती है उसमें कौन सा शल्य आता है, गर्भ शल्य। एंड अजीर्ण उद्दार्यानाम, अजीर्ण के वजह से क्या होता है, उद्दीरण होता है, ठीक है, सॉरी उद्धरणीय, उद्धरणीय यानी निवारणीय रोगों में अजीर्ण। Then है बालो मृदु भेषजी याप्यानाम एंड वृद्धो याप्यानाम, भेषजियानाम, ठीक है। तो जो मृदु भेषज देने वाले पुरुष है ना, उसमें जो बालक है उसको मृदु भेषज, जबकि जीवन याप्य होने वाले पुरुष में कौन आते हैं, वृद्ध आते हैं। यहाँ बच्चा हो गया एंड यहाँ वृद्ध हो गया, याप्य में वृद्ध एंड मृदु भेषज योग में बालक। Then जो तीक्ष्ण औषध द्रव्य व्यायाम वर्जनीयानाम, उसमें गर्भिणी, यानी कि जिसको तीक्ष्ण औषध व्यायाम इन सबसे वर्जन, सभी को रोकना नहीं करना, उसमें गर्भिणी। साथ साथ जो गर्भ धारण किया उसके बारे में क्या सौमनस्यम, यानी उसको प्रसन्न रहना चाहिए। Then सन्निपातो दोष चिकित्सा नाम, यानी जी जो वात पित्त कफ तीनों मिला होता है, सन्निपाता जो होता है वो कह रहा है दोष चिकित्सा कृत साध्य। Then आम विष अचिकित्सा नाम, आम विष करा अचिकित्सीय, काफ़ी टाइम लगता है इसको, काफ़ी डिफिकल्ट टू ट्रीट। Then ज्वरो रोगा नाम, जो रोग में जो मेन रोग है वो ज्वर है। एंड कुष्ठम दीर्घ रोगा नाम, कुष्ठ के बारे में कहता रहा है क्रॉनिक डिजीज है, काफ़ी लंबा चलता है। तो यहाँ पे ये क्लियर है कि रोग में मेन ज्वर है एंड दीर्घ रोग में कुष्ठ आ रहा है।
Then जो रोग समूह है जिसमें बहुत सारे डिजीज एक साथ आते हैं उसमें राज्यक्षमा आते हैं, ठीक है। तो रोग में तीन हो गया, एक और प्रमेह। प्रमेह के बारे में बता अनुषंगी नाम, यानी कि किसी को एक बार डायबिटीज हो गया तो लगा रहता है, ठीक नहीं होता, या पे कैटेगरी में आता है। Then जलोकाश, जलोकाश और अनुशस्त्रा नाम, शस्त्र होते हैं एंड अनुशस्त्र, जो अनुशस्त्र आते हैं उसमें जलोका आते हैं, जो जोंक होते हैं ना वो। एंड बस्ती तंत्रा नाम, जो साधन है उसमें बेस्ट कौन हो गया, बस्ती हो गया। Then हिमवान औषधि भूमि नाम, जो औषधि का जो भूमि है मेडिसिन के लिए जो बेस्ट भूमि वो हिमवान, जो हिमालय वाला रीजन है वो है। Then सोम औषधि नाम, औषधि में भी जो बेस्ट है सोम, जो ठंडा वाला होता है, जो हिमालय के पास आया औषधि वो बेस्ट है। मरुभूमि के बारे में बता रहा वो आरोग्य देश नाम, एक ऐसा देश जहाँ आरोग्यता ज़्यादा हो वो मरुभूमि है। जबकि आनूप देश के बारे में कह रहा अहित देश नाम, यानी कि ये रोग प्रोड्यूस करने वाला देश होता है मेनली। रोग प्रोड्यूस करने का मतलब यहाँ पे रोग ज़्यादा होता है, आरोग्यता कम होता है। Then बता रहा है कि निर्देश कारित्य आतुर गुण नाम, जो आतुर होते हैं, पेशेंट होते हैं, उसके चार गुण होते हैं, उसमें जो बेस्ट है निर्देश कारित्य, यानी कि डॉक्टर्स वैद्य के आज्ञा को, आदेश का पालन करना। Then भिषक चिकित्संगाना, यानी कि जो चिकित्सक का जो अंग है उसमें भी बेशक यानी वैद्य उसको बेस्ट माना है। Then करा नास्तिको वर्जना, जो नास्तिक है उनको करा वर्जित कर देना चाहिए, त्याग देना चाहिए। एंड लौल्यम क्लेश कराना, जो लौल्य लालच है ना वो कष्ट का कारण होता है। इसके बाद है कि अनिर्देशकारित्व अरिष्टाना, यानी कि कि अरिष्ट लक्षण में ये अनिर्देशकारित्व भी है, यानी कि वैद्य का जो निर्देश है, जो वैद्य बता रहे हैं उसके बात को ना मानना भी अरिष्ट माना है। Then अनिर्वेदोर वाता वार्त लक्षणाम, ये कह रहा है, इसका मेन मतलब ये कहना चाह रहा है कि आरोग्य का जो लक्षण है ना उसमें ये भी आता है कि मन में किसी भी तरह का खेद का ना होना, किसी भी तरह का दुविधा, दुख, टेंशन, ये सब नहीं होने से भी जो है आदमी आरोग्य का को प्राप्त करता है, ठीक है। ये एक तरह से मेंटल डिजीज से फ्री रख रहा है। Then वैद्य समूह निसंशय कराना, किसी भी तरह का संशय है, डाउट है, उसको दूर करने वाला ही वैद्य होता है, मेनली जो है डिजीज रिलेटेड जो भी डाउट है। Then योगो वैद्य गुणानाम, जो वैद्य का जो गुण होता है, डॉक्टर्स का जो गुण उसमें है योग्य होना चाहिए, कैपेबल होना चाहिए। Then है विज्ञान औषधि नाम, यानी कि औषधि में होना चाहिए क्या, विज्ञान, विशेष ज्ञान होना चाहिए। Then शास्त्र सहित तर्क साधना नाम, ठीक है, यानी कि जो हम किसी भी चीज़ को सिद्ध करने के लिए जो लॉजिक दे रहे हैं ना उसमें कह रहा है वो शास्त्र सहित तर्क होना चाहिए, शास्त्र के साथ होना चाहिए, वो शास्त्र से परे नहीं होना चाहिए।
इसके बाद जो है काल यानी समय के बारे में दो बात बताया है, एक यूटिलाइज, दूसरा काल का वेस्ट करना। तो काल ज्ञान प्रयोजन यानी कि समय का यूटिलाइज हो रहा है यहाँ, तो काल ज्ञान प्रयोजन में क्या आया है, संप्रतिपत्ति, ठीक है। जबकि काल का अतिपत्ति हेतु नाम में आ, इसमें आ गया अव्यवसाय, ठीक है, यानी कि ये समय को व्यर्थ बिता रहा है, काल को व्यर्थ बिता रहा है, तो वो अव्यवसाय हुआ। जबकि काल ज्ञान प्रयोजन में आ गया संप्रतिपत्ति, यानी कि कर्तव्य का समयक अनुष्ठान। इसके बाद है दृष्ट कर्मता निसंशय करना, यानी कि संशय को दूर करने वाला जो है ना वो दृष्ट कर्मता, वो कर्म को देखता है दृष्ट। जबकि भय कराना, डर को उत्पन्न करने वाला में कौन होता है, असमर्थता होता है, वो समर्थ नहीं होता तभी तो डर उत्पन्न करता है। Then यहाँ पे एक बुद्धिवर्धन है, दूसरा शास्त्र अधिगम है, यानी कि बुद्धि बढ़ाना है तो उसके लिए करा तद विद्या संभाषण, यानी विचार विमर्श करना चाहिए किससे, तो विशेषज्ञ से, ठीक है। जबकि शास्त्र अधिगम ज्ञान प्राप्त करना है तो उसका हेतु कौन है, वो आचार्य है। इसके बाद बताया है कि आयुर्वेद अमृता नाम, आयुर्वेद को अमृत के समान माना गया। अमृत मीन्स नेक्टर, डिजीज फ्री एक तरह से, लॉन्ग लाइफ जो भी है, तो वो आयुर्वेद की वजह से ही होता है, इसके नॉलेज की वजह से। Then सदवचन अनुष्ठेय नाम, कह रहे कि अनुष्ठेय करने वाले कर्म में क्या है, सदवचन है, सत्पुरुषों का जो वचन है या आप्त पुरुष का वचन हो उनको माना। जबकि असद, इसका अपोजिट यदि असद ग्रहण कर रहे हैं तो सभी तरह से क्या होगा, अहित होगा, सर्व अहिता नाम, ठीक है। एंड सबसे लास्ट पॉइंट ये है कि सर्वसन्यास सुखानाम, मीन्स सभी तरीके से से संन्यास ले लेना। संन्यास कहने का मतलब जो भी काम्य कर्म है, ठीक है, काम्य, उनको त्यागना ही सभी तरह से, हर तरह के काम्य कर्म का त्यागना ही सुख का कारण होता है। सो, इस तरीके से ये चैप्टर कंप्लीट होता है। थोड़ा बड़ा बन गया लेकिन इम्पोर्टेंट था। Agreya Ausadh को कोशिश करें जल्द से जल्द कवर करने का। एंड thank you. इसमें थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन धीरे धीरे करके कवर करने का कोशिश करें। Thank you.